हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों के B E G L A one thirty six के मोस्ट important topics और आपका प्रीवियस ईयर का Question Paper जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग अपने इस सब्जेक्ट के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, बिना स्किप करे। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये है आप लोगों का B E G L A 136 का Question Paper जून 2022 का, और ये सब्जेक्ट है आप लोगों का इंग्लिश का। बी ए जी प्रोग्राम वाले स्टूडेंट के पास ये सब्जेक्ट होता है और इस सब्जेक्ट का टाइटल है आप लोगों का English at the work place. Friends, ये Question Paper आप लोगों का आता है 100 मार्क्स का और इसे सॉल्व करने के लिए दिए जाते हैं आप लोगों को 3 आवर्स, ठीक है। तो 3 आवर्स की टाइम लिमिट के अंदर ही आप लोगों को अपना ये पूरा पेपर सॉल्व करना होता है। आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि आप लोग अपने इस सब्जेक्ट के एग्जाम की प्रिपरेशन कम समय में कैसे कर सकते हैं, वो भी कम से कम प्रिपरेशन में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो सब्जेक्ट है ये आप लोगों का 100 मार्क्स का है, तो मतलब इसमें पासिंग मार्क्स हैं आप लोगों के 35। अगर आप लोगों ने इस वाले पेपर में 100 में से 35 मार्क्स तक स्कोर कर लिए तो आप लोगों को इस वाले पेपर में पास कर दिया जाएगा। अदरवाइज अगर आप लोगों के 35 से 34 भी मार्क्स आए तो इस वाले पेपर में आप लोगों को फेल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं किस टाइप के क्वेश्चन इसमें आप लोगों से पूछे जा रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आप लोगों का यहाँ पे, match the words in column A with their meanings in column B. सबसे पहले तो आप लोगों से यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 में पूछे जाएंगे वर्ड्स मीनिंग, ठीक है। एक तरफ आप लोगों को यहाँ पे वर्ड्स दिए जाएंगे और दूसरी तरफ दिए जाएंगे यहाँ पर उनके मीनिंग। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों को टफ वर्ड मीनिंग नहीं दिए जाते हैं, आप लोग इजीली इनको मैच कर सकते हैं और अपने यहाँ से 10 मार्क्स तक स्कोर कर सकते हैं। हो सकता है कुछ ऐसे वर्ड भी हों जिनका मीनिंग आप लोगों को नहीं पता हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आप लोग क्या करिएगा, कोई भी क्वेश्चन आप लोगों को स्किप नहीं करना है, सबको यहाँ पे अटेम्प्ट करना है। अगर आप लोगों के ये पूरे मैचिंग ठीक चले जाते हैं तो आप लोग यहाँ से 10 मार्क्स तक स्कोर कर सकते हैं। एंड फिर अगला क्वेश्चन है आप लोगों का यहाँ पे question number second. Question number second में फ्रेंड्स आप लोगों को क्या करना है कि 5 वर्ड्स दिए जाएंगे आप लोगों को और उन वर्ड्स से आप लोगों को बनाने हैं सेंटेंसेस, ठीक है। अगर आप लोगों को इन वर्ड्स के मीनिंग पता होंगे तो आप लोग इजीली इनके सेंटेंसेस प्रिपेयर कर सकते हैं और यहाँ से भी अपने 10 मार्क्स तक स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। ये जो पूरा पेपर है फ्रेंड्स आप लोगों की ट्रांसलेशन पे बेस्ड होता है। अगर आप लोगों को ट्रांसलेशन आती है, इंग्लिश आती है, तो आप लोग इस वाले पूरे पेपर को सॉल्व कर सकते हैं इजीली, क्योंकि ये जो पेपर है बहुत ही ज़्यादा इजी लेवल का बनाया जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा हाई फाई इंग्लिश का यूज़ नहीं किया गया है। अगर आप लोगों को बेसिक ग्रामर भी आती है तो भी आप लोग इस वाले पेपर को सॉल्व कर सकते हैं बिना बुक्स पढ़े, ठीक है। और अगर आप लोगों को ट्रांसलेशन नहीं आती है, इंग्लिश नहीं आती है, तो लास्ट में मैं आप लोगों को कुछ ऐसे Important topics बताऊंगी जिनकी हेल्प से आप लोग अपने इस वाले एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं और अपने अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। एंड फिर आता है आप लोगों का यहाँ पे question number 3। Question number 3 के ए पार्ट में आपसे पूछे जाएंगे यहाँ पे एक्टिव पैसिव वॉइस। पेपर का जो पैटर्न होगा फ्रेंड्स वो बिल्कुल आप लोगों का सेम होने वाला है, लेकिन जो क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ पे चेंज कर दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 के ए पार्ट में आप लोगों से एक्टिव पैसिव वॉइस ही पूछे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिमिटेड टॉपिक्स हैं जिनकी आप लोगों को प्रिपरेशन करनी है। फ्रेंड्स, आप लोग इनको सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। और अगर आप लोगों को इस वाले Question Paper का pdf लिंक चाहिए तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आप लोगों को इसका pdf लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। 2 ईयर के जो Question Paper हैं उनका pdf लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप लोग वहाँ से इन्हें डाउनलोड कर लीजिएगा और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर लीजिएगा। आई एम श्योर कि आप लोगों की एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे तरीके से हो जाएगी। एंड फिर आता है ये आप लोगों का क्वेश्चन नंबर थ्री का बी पार्ट। तो बी पार्ट में यहाँ पर फ्रेंड्स आप लोगों को क्या करना है कि जो भी आप लोगों को यहाँ पे फिलअप दे रखा है उसकी करेक्ट फॉर्म आप लोगों को इन फिलअप्स में फिल करनी है। और ये वाले जो क्वेश्चंस आते हैं ये आते हैं आप लोगों के प्रीपोजिशन से, आर्टिकल से, तो इनको भी आप सॉल्व कर सकते हैं इजीली अगर आप लोगों का आर्टिकल, टेंसेस, वर्ब्स और आपको प्रीपोजिशन आती है तो, ठीक है। एंड फिर फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है, ये लिया जाता है आप लोगों की बुक से। अब ये जो क्वेश्चंस होते हैं इनमें ये जो टॉपिक लिए गए हैं ये आप लोगों की बुक से लिए गए हैं, ये चेंज भी हो सकते हैं, रिपीट भी हो सकते हैं, लेकिन जो ऊपर वाले क्वेश्चंस हैं उनमें सिर्फ टॉपिक रिपीट होगा, क्वेश्चंस रिपीट नहीं होंगे। इनको अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं कि पोर्टफोलियो और रेज्यूमे में क्या डिफरेंस होता है, या फिर वर्क प्लेस एटिक्ट के ऊपर आप लोगों को यहाँ पर शॉर्ट नोट लिखना है। तो इस टाइप के जो टॉपिक्स हैं उनको आप प्रीवियस ईयर के टॉपिक्स से अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा, इनके रिपीट होने के चांसेस हैं और यहाँ से आप लोग अपने ट्वेंटी मार्क्स तक स्कोर कर सकते हैं अगर आप लोगों ने इन्हें अच्छे से अटैम्प्ट किया तो। एंड फिर अगला क्वेश्चन है आप लोगों का question number fifth. Question number fifth पे यहाँ पे बोला गया है आपसे prepare a brief CV clearly mentioning your skills, education, experience and interest. ये क्वेश्चन भी आप लोगों का टेन मार्क्स का है, इसकी भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। एंड फिर सिक्स नंबर पर आता है आप लोगों का लेटर लिखने के लिए, ठीक है। तो लेटर जो होगा वो भी आप लोगों का टेन मार्क्स का होगा। लेटर के लिए आप लोगों को इनका फॉर्मेट अच्छे तरीके से पढ़ना है। एंड फिर अगला क्वेश्चन है आप लोगों का यहाँ पे question number seven. Question number seven पे आप लोगों को लिखनी है एक स्पीच और ये भी आप लोगों का टेन मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। एंड फिर लास्ट आता है आप लोगों का क्वेश्चन नंबर एट और यहाँ पर आप लोगों को एक प्रेजेंटेशन तैयार करनी है इस टॉपिक पर और ये है आप लोगों का पूरा फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन। फ्रेंड्स इस तरीके का ये Question Paper का आप लोगों का पैटर्न है। टोटल आप लोगों से यहाँ पे आठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को ये Question Paper सॉल्व करना है तो बस आप लोगों को ये लिमिटेड टॉपिक्स अच्छे तरीके से पढ़ने होंगे और इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टेंसेस। टेंसेस अगर आप लोगों को आ जाते हैं, पूरे टेंसेस अगर आप लोगों ने सीख लिए तो आपको बहुत हद तक ट्रांसलेशन आ जाती है। तो ट्रांसलेशन पे ये पूरे इंग्लिश के Question Paper बेस्ड होते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोगों को इन टॉपिक्स को अच्छे तरीके से पढ़ना है। अगर आप लोग इन टॉपिक्स को करते हैं तो इंग्लिश का, ignou का कोई भी Question Paper हो आप लोग उसे इजीली सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे तरीके से इन टॉपिक्स को पढ़ लीजिएगा। बाकी अगर आप लोगों को इस वाले Question Paper का pdf लिंक चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। और अगर आप लोगों को किसी और सब्जेक्ट के भी Important questions की या प्रीवियस ईयर के Question Paper की वीडियो चाहिए तो आप लोग उसके लिए मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अपने सब्जेक्ट नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा मीडियम के साथ, और चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। साइड में एक बेल आइकन होगा उसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को आने वाली सभी Videos की नोटिफिकेशन बिल्कुल करेक्ट टाइम पर मिलती रहे और आपके एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छी तरीके से हो पाए। तो फ्रेंड्स बस आज के वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.